हाल ही में भारत मौसम विज्ञान विभाग आईएमडी ने घोषणा की कि दक्षिण पश्चिम मानसून समाप्त हो गया है और उत्तर पूर्व मानसून या वापस लौटते मानसून के आने की उम्मीद है। वापसी वाले मानसून के महीने दक्षिण पश्चिम मानसून जल्दी ही उत्तर भारत से वापस जाना शुरू कर देता है अक्टूबर। इसलिए अक्टूबर और नवंबर के महीने लौटते हुए मानसून के लिए जाने जाते हैं। तापमान इस चरण के दौरान तापमान में काफ़ी कमी आती है और आसमान साफ हो जाता है। जैसे जैसे मानसून दक्षिण की ओर बढ़ता है, दबाव प्रवणता कमजोर होती जाती है और स्थानीय दबाव की स्थितियां हवा के पैटर्न को प्रभावित करने में महत्वपूर्ण भूमिका निभाती हैं। उभरते चक्रवात इस मौसम के दौरान बंगाल की खाड़ी में चक्रवात और अवसाद भारी वर्षा का कारण बन सकते हैं। इससे कुछ क्षेत्रों में बाढ़ और भूस्खलन हो सकता है। लौटता हुआ मानसून भारत में शीत ऋतु की शुरुआत का भी प्रतीक है। देश भर में तापमान धीरे धीरे कम हो रहा है। वर्षा लौटते हुए मानसून का मौसम भारत के कई हिस्सों के लिए महत्वपूर्ण है क्योंकि ये दक्षिणी प्रायद्वीप के लिए वर्षा का मुख्य स्रोत है। इसमें विशेष रूप से तमिलनाडु, पुडुचेरी और तटीय आंध्र प्रदेश शामिल हैं। विविध वर्षा पैटर्न लौटता हुआ मानसून भारत के विभिन्न क्षेत्रों में अलग अलग मात्रा में वर्षा करता है। कुछ क्षेत्रों में भारी वर्षा होती है जबकि अन्य में कम वर्षा होती है। कृषि और अन्य संबंधित गतिविधियां काफ़ी हद तक लौटते मानसून के मौसम पर निर्भर करती हैं। ये फसलों की कटाई और सर्दी के मौसम की तैयारी का समय है। ऐसे जानकारी के लिए हमारे साथ मिले रहे। पेज को सब्सक्राइब करें, फिर मिलेंगे अगले वीडियो में।